Another course of trends and issues in early childhood. Uh, we have been talking about trends and issues. Uh, कुछ ट्रेंड्स बन जाते हैं जो नए वक्त के साथ साथ हमें चलना पड़ता है और हम नई चीज़ें करते हैं, और कुछ हमें अपने इश्यूज़ को भी रिजॉल्व करना है। तो हम आज देख रहे हैं कि curriculum, pedagogies and practices with ICT in the information age and introduction to ICT. देखिए, ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में जो सबसे बड़ा इनकलाब आया है वो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का है। अब इसमें बहुत सी बहस, जैसे मैंने अर्ज़ किया, एक बहुत बड़े लोग जो हैं इसके ऑथर्स जो हैं, जो साइकोलॉजिस्ट हैं, वो इसके हिमायत में हैं कि ICT को छोटे बच्चों के लिए भी इन्वॉल्व किया जाए और उसको हार्नेस किया जाए, उसका फ़ायदा उठाया जाए। जबकि एक बहुत बड़ी जमात जो हमारे साइकोलॉजिस्ट की है वो ये कहते हैं कि ICT के इस्तेमाल में बहुत ज़्यादा एहतियात करना ज़रूरी है। सो, हम देखते हैं कि क्या चीज़ें हैं। So IT has fundamentally changed every day and academic task. अब हम रोज़ जो कुछ कर रहे हैं, जो एकेडमिक टास्क है, वो सब एक दफ़ा बदल गए हैं। पहले जो चीज़ें एक आप जो समझें पैराडाइम शिफ्ट आ गया है। पहले जो चीज़ें जब मैं कभी ICT इन्वॉल्व नहीं थी, अब हर चीज़ में, हमारी रीडिंग में, हमारी गेम्स में और हमारे हर तरह की जो लर्निंग है, नॉलेज जो हम एक्वायर कर रहे हैं, वो सारा का सारा ICT से मशरूत हो गया है। So despite policy and hardware infusion, computers are not fully integrated into learning. लेकिन हम ये देख रहे हैं कि ICT का जो इस्तेमाल है ज़्यादातर वो इर्द गिर्द की चीज़ों में हो रहा है, उसको तालीम के लिए बहुत ज़्यादा और अच्छी तरह से तहकीक करके इस्तेमाल कम किया जा रहा है। Some question government spending on ICT in education. और अभी तक हमारी जो कंट्रीज़ हैं, डेवलप्ड कंट्रीज़, वो अभी तक ये कह रहे हैं कि जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं वो टेक्नोलॉजी के ऊपर नहीं आ रहे, जिसकी वजह से एक डिजिटल डिवाइड पैदा हो रही है और हम और पीछे तरक्की में जाते चले जा रहे हैं। 20 years ago, there was debate about the role of technology in the early childhood curriculum. तो 20 साल पहले जब टेक्नोलॉजी का अभी उरूज शुरू शुरू में आया तो लोगों ने सोचा कि इसको Early Childhood में भी लाना चाहिए। लेकिन ये एक बहस है, ये एक डिबेट है कि Early Childhood में किस हैसियत में लाना चाहिए, कितनी मिकदार में होना चाहिए, सो ये Curriculum में होनी चाहिए या नहीं। So arguments against computer use by children are often framed in budgetary terms. तो कहा जाता है कि आ, कहीं ऐसा तो नहीं कि हम ICT के जो कारोबारी हैं उनको पैसा कमा के देने के लिए अपने छोटे बच्चों को भी गैर ज़रूरी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करा रहे हैं। So quality of traditional educational materials and textbooks can also be questioned. ऐसी सूरत में जो बहस एक बड़ी हमारे सामने आई है या इशू समझ लें, वो ये कि हमारे असातिज़ा और हमारे साइकोलॉजिस्ट ये कहते हैं कि अगर आप सिर्फ टेक्नोलॉजी पे इन्हिसार करेंगे तो वो जो आपकी टेक्स्ट बुक की खूबसूरती होती है, उसमें एक पीसफुल आंसर शामिल होता है।
और दूसरे आपके जो रीडिंग मटेरियल हैं, जैसे एकेडमिक मटेरियल हैं, जैसे गेम्स हैं, जो एजुकेशनल गेम्स हैं, ब्लॉक्स और इस तरह की चीज़ें, तो उन सब की अहमियत कम हो जाएगी जिसमें सेंसर जो आपकी सेंसेस थी वो इन्वॉल्व थी या सेंसरी मोटर एबिलिटीज आपकी इन्वॉल्व थी, उनकी अहमियत कम हो जाएगी। So concerns about children spending too much time on computers may be unwarranted. तो ये भी मसला बना कि भाई बच्चे अब खेल कूद बाकी जो है वो सब छोड़ गए हैं और सारा वक्त अब वो टेक्नोलॉजी पे रहते हैं। So national survey data shows that children's computer use is relatively low on average. अब हम ये देख रहे हैं कि जहाँ टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होना था वहाँ वो नहीं हो रहा, जबकि गलत तरीके या गैर मुनासिब तरीकों की तरफ टेक्नोलॉजी जो है वो ज़्यादा इस्तेमाल की जा रही है। So technology can provide advantages such as access to updated information and resources. हम ये देख रहे हैं कि हमें ज़्यादा रिसोर्सेज जो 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 अच्छे नॉलेजेबल रिसोर्सेज हैं उनकी तरफ आना चाहिए, क्योंकि ये यही तो इसका एडवांटेज है कि आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज गेन करें बजाय इसके कि इसको इस पे टाइम वेस्ट किया जाए। So emphasis on drilling basic facts in text books and standardized test can be criticized. Next हमारा इशू ये है कि जो हम टेक्नोलॉजी को एक तरफ यूज़ कर रहे हैं, दूसरी तरफ जो हमने अपने स्टैंडर्डाइज टेस्ट बनाए हुए थे, क्या वो अब इन इनके साथ इस टेक्नोलॉजी के साथ मेल खा रहे हैं, क्या ये आपस में मुताबिकत रखते हैं? ये अभी तक हमारे लिए सवाल है जो जैसे जैसे हम आगे पढ़ते भी जाएंगे और जो हमारे साइंटिस्ट भी हमें बता बताएंगे कि इनको हम किस तरह से बेहतर तरीके से अलाइन कर सकते हैं।